किसे हाल ही में FIH प्लेयर ऑफ द ईयर अवार्ड से सम्मानित किया गया? A Ayana McLean, B Hardik Singh, C Amanpreet Singh, D Balbir Singh. Answer Hardik Singh. Explanation अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ FIH ने घोषणा की कि भारत के हार्दिक सिंह और सविता ने 2023 FIH प्लेयर ऑफ द ईयर और FIH goalkeeper of the year का अवार्ड जीता। साल 2021 और 2022 में जीतने के बाद ये सविता का लगातार तीसरा FIH महिला goalkeeper of the year award है।
खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? A Haryana, B Rajasthan, C Tamil Nadu, D Uttar Pradesh. Answer Tamil Nadu. Explanation केंद्रीय युवा कार्यक्रम खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर चेन्नई में खेलो इंडिया यूथ गेम्स के आधिकारिक लोगो, जर्सी, शुभंकर और थीम गीत को लॉन्च किया। खेलो इंडिया यूथ गेम्स का छठा संस्करण आगामी वर्ष में 19 से 31 जनवरी तक निर्धारित है। आगामी संस्करण तमिलनाडु के चार शहरों चेन्नई, त्रिची, मदुरै और कोयम्बटूर में होगा। युवा खेलों के पिछले पांच संस्करण दिल्ली, पुणे, गुवाहाटी, पंचकुला और भोपाल में आयोजित किए गए थे।
किस केंद्रीय मंत्री ने दो दिवसीय जनजातीय केंद्रित कार्यक्रम आदि व्याख्यान का उद्घाटन किया? A Arjun Munda, B Smriti Irani, C Anurag Thakur, D Nirmala Sitharaman. Answer Arjun Munda. Explanation केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा ने नई दिल्ली में दो दिवसीय जनजातीय केंद्रित कार्यक्रम आदि व्याख्यान का उद्घाटन किया। कार्यक्रम का आयोजन राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान संस्थान एनटीआरआई द्वारा किया गया है, जिसका उद्देश्य जनजातीय परंपराओं और संस्कृति की जटिलताओं की गहरी समझ और उनके अस्तित्व की चुनौतियों का पता लगाना है। भारतीय रेलवे के किस जोन ने महिला यात्रियों की सुरक्षा के लिए सेफ्टी पैनिक बटन सुविधा लॉन्च की है? ए मध्य रेलवे, बी पूर्व रेलवे, सी उत्तर पूर्व सीमांत रेलवे, डी पूर्वी तट रेलवे। आंसर मध्य रेलवे। एक्सप्लेनेशन मध्य रेलवे ने महिला यात्रियों की सुरक्षा के लिए पैनिक बटन प्रणाली शुरू की है। लाल पुश बटन के रूप में डिजाइन किया गया पैनिक बटन सुरक्षा सुविधा के रूप में लोकल ट्रेनों में चार महिला कोचों में से प्रत्येक के अंदर स्थापित किया गया है।
विश्व स्वास्थ्य संगठन की रिपोर्ट के अनुसार वर्तमान में कौन सा देश 10 लाख से अधिक बच्चों के बीच गंभीर कुपोषण का सामना कर रहा है? A Yemen, B फिलिस्तीन, C Syria, D Afghanistan. Answer Afghanistan. Explanation WHO के अनुसार अफगानिस्तान गंभीर बाल कुपोषण संकट का सामना कर रहा है, जिससे 10 लाख से अधिक बच्चे प्रभावित हैं और बढ़ते संकट से निपटने के लिए तत्काल अंतर्राष्ट्रीय सहायता और फंडिंग का आग्रह किया गया है।